गुड मॉर्निंग मेरी प्यारी सी यूट्यूब फैमिली, स्वागत करती हूँ आप सभी लोगों का मेरी अपनी चैनल grahany garden blogs पर। दोस्तों कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग भी बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों मैं अपनी चैनल पर अपने डेली रूटीन के कुछ ब्लॉग्स साथ में अपनी देसी वाली रेसिपीज आप लोगों से शेयर करते रहती हूँ। आज का वीडियो भी बहुत मज़ेदार होने वाला है, बीच में स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को पूरा देखिए ताकि आपको पूरा वीडियो समझ में आ सके। तो आज की जो हमारी मज़ेदार रेसिपी होने वाली है या कहिए हमारा जो ब्लॉग वीडियो होने वाला है वो आप लोगों को बहुत पसंद आने वाला है। अगर ये मेरा वीडियो आप लोगों को पसंद आता है तो आप मेरे चैनल पर जाकर सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों को शेयर कीजिए, साथ में एक लाइक ज़रूर कीजिए दोस्तों, और कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए आज का हम लोग मज़ेदार वीडियो शुरू करते हैं।
मेरी प्यारी सभी यूट्यूब फैमिली, आज मैं आप लोगों को चने के दाल की एकदम नई रेसिपी बनाकर बताने वाली हूँ, बहुत ही आसान तरीके से। और मैं इस वीडियो में इतना सरल और आसान तरीके से शेयर करने वाली हूँ कि हर एक चीज़ आपको बारीकी से बताने वाली हूँ, जिसे देखने के बाद अगर आप पहली बार भी चने की दाल की ऐसी रेसिपी बनाने जा रहे हैं तो एक बार में ही परफेक्ट तरीके से बनकर तैयार हो जाएगी। बस वीडियो को एक बार आप पूरा देख लीजिए, अच्छे से समझ लीजिए, बिल्कुल देसी तरीके से मैं समझाने वाली हूँ। वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, नहीं तो कुछ न कुछ छूट जाएगा और फिर आपकी रेसिपी अच्छी नहीं बनेगी। तो चलिए आज की मज़ेदार रेसिपी चने की दाल की हम लोग बनाते हैं सभी लोग साथ में मिलकर। दोस्तों यहाँ पर मैंने ले ली है चने की दाल। चने की दाल की इस रेसिपी को आपने इसके पहले कभी नहीं बनाई होगी। आज हम लोग एकदम डिफरेंट तरीके से मैं आप लोगों को शेयर करने वाली हूँ कि चने की दाल की रेसिपी बनाकर हम लोग एक साल तक स्टोर करके रख सकते हैं। तो यहाँ मैंने एक कटोरी चने की दाल ली है, आप चाहे तो इसकी क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। तो एक कटोरी दाल को हमें एक डिब्बे में या कोई भी बर्तन में हमें डाल देना है और इसमें पूरी दाल हमारी डूबना चाहिए, इतना हमें पानी डाल देना है। मतलब मैंने एक कटोरी दाल डाली थी तो इसमें तीन कटोरी हमें पानी डाल देना है और इसे अच्छे से डुबोने के बाद में इसे लगभग चार से पाँच घंटे तक हमें ढक के रख देना है फूलने के लिए। जब हमारे चार से पाँच घंटे हो जाएंगे तब हम लोग देखते हैं कि हमारी दाल एकदम एक कटोरी दाल तीन कटोरी के बराबर हो चुकी है और साथ में अच्छे से फूल भी चुकी है। मतलब चार से पाँच घंटे में हमारी दाल अच्छे से फूलकर रेडी हो जाती है। अब इस दाल को हमें दो से तीन पानी में अच्छे से साफ धुल लेना है, क्योंकि पहले भी चाहे डुबोने के पहले मतलब फुलाने के पहले भी हम लोग धुल सकते हैं, लेकिन और बाद में भी धुल सकते हैं। तीन चार पानी से धुलने के बाद में हमें मिक्सर का जार लेना है और मिक्सर के जार में इसका दरदरा सा पेस्ट बना लेना है और इसमें जैसे एक से दो छोटी चम्मच हमें पानी ऐड करना है, क्योंकि दाल ये थोड़ी सी हार्ड टाइप की रहती है, तो इसे दो चम्मच पानी डालकर हमें इसका पेस्ट बनाकर तैयार कर लेना है। पेस्ट हमारा बारीक नहीं होना चाहिए, थोड़ा सा दरदरा टाइप का ही रहना चाहिए। तो इस तरीके से हमने जितनी दाल हमारी अभी बची हुई है डिब्बे में, उसे भी हम लोग इसी तरीके से पूरा इसका पेस्ट बनाकर रेडी कर लेंगे। दोस्तों, आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसी नई नई सीजनेबल वाली रेसिपी मैं अपने चैनल पर अपलोड करते रहती हूँ, जिसका कि नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो देखिए, हमारी यहाँ पर पूरी चने की दाल हमने पीस कर रेडी कर लिया है। अब बड़ी हमें बनाना है, चने की दाल की हमें बड़ी बनाना है। तो बड़ी वाले मसाले मैंने पहले ही रेडी कर लिए थे, क्योंकि मैंने आप लोगों से शेयर किया था कि बड़ी की सीरीज मेरी चालू हो रही है, इसके लिए मुझे पहले ही मसाला सारा तैयार कर लिया। एक चम्मच हमें इसमें मसाला डाल देना है। अगर आपने मसाले वाला वीडियो कौन सा मतलब कौन-कौन से मसाले डालना चाहिए अगर नहीं देखा हो तो आप मेरे चैनल पर मसाले वाला वीडियो आप देख सकते हैं। देखने के बाद में हमें बहुत ही सिंपल से मसाले ही डालना है और सिंपल मसाले डालने के बाद में इस दाल को हमें अच्छे से लगभग पाँच से सात मिनट तक हमें फेंटना है। फेंटने से हमारी जो बड़ी हम लोग बनाएंगे वो बहुत सॉफ्ट बनेगी। सॉफ्ट बनने से जैसे अगर हम लोग सब्जी बनाते समय हमें जब फोड़ना रहता है तो आसानी से हमारे हाथ से ही फूट जाए। तो इसे हमें बहुत ही अच्छे से इसे मिक्स करना है, मतलब फेंटना है। फेंटने के बाद ही हमारी बड़ी एकदम सॉफ्ट तरीके से बनेगी। अगर आप चाहे तो हाथ से भी इस तरीके से आप डाल सकते हैं, या तो फिर बहुत ही जल्दी अगर आप लोगों को इस रेसिपी को बनाकर तैयार करना है, उसके लिए एक ट्रिक मैं आप लोगों से और शेयर कर रही हूँ कि जो हमारे घर में डेली दूध आता है, दूध की जो पन्नी रहती है, पन्नी से आज हम लोग बड़ी बनाएंगे और बहुत ही सिंपल तरीका है, ना हाथ गंदा होता है और ना ही टाइम लगता है, एकदम झटपट बनकर रेडी हो जाती है। तो हमें इसका पेस्ट जो हमने तैयार करके रखा है, हमें पन्नी में इसे डाल लेना है।
मतलब जितना पेस्ट रहेगा उसके हिसाब से दो तीन पन्नी हमें लगेगी और आराम से हमारे घर में ये पन्नी हमारी अवेलेबल रहती है। अगर दूध की पन्नी नहीं है तो आप दूसरी पन्नी भी यूज कर सकते हैं। मैं तो डेली जैसे दूध आता है इसीलिए मैं आप लोगों को दूध की पन्नी का बता रही हूँ। तो इस तरीके से हमें पूरी दाल भर लेना है और उसके बाद इस तरीके का जो छोटा रबड़ आता है बस इसे ट्विस्ट करके हमें रबड़ से पैक कर देना है। पैक करने के बाद में हम लोग देखेंगे कि कितनी झटपट और कितने आसानी से, और ये बड़ी कोई भी बच्चा भी आराम से बना सकता है अगर पन्नी में इस तरीके से अगर हमने भरकर दे दिया। तो देखिए मैंने यहाँ पर पूरी दाल पन्नी में भरकर रख लिया है। अब इसमें बड़ी हमें डालना है तो छोटा सा हमें कैंची की सहायता से गड्ढा कर लेना है, ज़्यादा बड़ा नहीं करना है। अगर ज़्यादा बड़ा करेंगे तो बहुत बड़ी बड़ी गिरेगी, अगर छोटा गड्ढा करेंगे तो हम लोग आराम से छोटी बड़ी जिस भी साइज में डालना है हम लोग डाल सकते हैं। मैंने यहाँ एक प्लेट ले लिया है और मैं आप लोगों को प्लेट में डालकर बता रही हूँ, लेकिन आपको इस बड़ी को धूप में डालना है। धूप में डालने से हमारी बड़ी एक तो जल्दी सूख भी जाएगी और साथ में बनाना भी बहुत आसान हो जाएगा, क्योंकि बड़ी को हमें सुखाना लगभग दो दिन हमें पड़ता है, क्योंकि दो दिन में ही हमारी बड़ी सूख कर रेडी होती है। तो देखिए इस तरीके से आसानी से हम लोग पन्नी से एकदम झटपट बनी बड़ी बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो देखिए हम मैंने यहाँ पर प्लेट में बनाकर आप लोगों को दिखा दिया है। आप बाहर पन्नी पे या कपड़े पे किसी पे भी डालकर धूप में सुखा सकते हैं। अब मैंने ये डाली है तो इसे भी मुझे प्लेट सहित ही धूप में डालना है, क्योंकि इसमें प्लेट में जब भी हम लोग बड़ी डालें इसमें तेल वगैरह हमें लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जब अच्छे से सूख जाएगी तो वैसे ही ये बड़ी निकल कर रेडी हो जाएगी। तो देखिए मैंने धूप में भी डालकर रखी है और थोड़ा सा गैप देकर ही हमें इसे डालना होगा। तो दोस्तों आज की बहुत ही सिंपल सी रेसिपी मैंने चने की दाल की बड़ी की बताई है। आप लोगों को कैसे लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए, और आप लोगों को मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर करिए, क्योंकि अभी विंटर सीजन में सभी लोगों को इसकी ज़रूरत पड़ रही है। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं ऐसी ही नई रेसिपी के साथ में। Thank you.